बच्चों, आज का जो DIY बनाया है, ढेर सारे आपके पैसे बचाने आई हूँ और आपके लिए वो चीज़ बनाकर लाई हूँ जिसे आप काफ़ी महंगी खरीदते हो। इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसे कैसे बनाते हैं वो देख लेते हैं।
हर कोई चाहता है मेरे हिसाब से मुझे जो खुशबू पसंद है उस हिसाब का air freshener gel आना चाहिए। ऐसे में हम कितने सारे मार्केट से खरीद सकते हैं, बहुत महंगे आते हैं मार्केट में, क्यों ना इन्हें घर में बनाया जाए। इन्हें आप एक दिन बनाएं और एक से डेढ़ महीने इसकी खुशबू का आनंद ले सकते हैं। आप इसे शू रैक में रख सकते हैं, आप कहीं सिंक की जगह रख सकते हैं जहां आपको अच्छा लगता है कि इसको होना चाहिए, या फिर कहीं इन्हें रूम्स में सजा सकते हैं।
और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने।
अब हम इसे बनाएंगे कैसे वो देख लेते हैं। सबसे पहले एक कप पानी लेते हैं, नॉर्मल पानी एक साफ बोल में डाल दीजिए। ढाई टेबल स्पून आप डाल दीजिए इसमें जिलेटिन, रेड मार्क वाला लीजिए। रेड मार्क वाला जो जिलेटिन होता है वो लंबा चलता है, वो मेल्ट नहीं होता। जो ग्रीन मार्क वाला जिलेटिन होता है वो जल्दी से गर्मी में मेल्ट हो जाता है, तो इस बात का खास ध्यान रखें। ये जिलेटिन आपको किसी भी पंसारी की शॉप पर या ग्रॉसरी शॉप पर या आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। अब आप इसे 10 मिनट घोल को मिक्स करके एक तरफ रख दें। अब लें एक गैस के लिए बर्तन, जैसे चाय बनाने वाला बर्तन होता है, उसमें डाल दीजिए इस मिश्रण को। स्लो गैस पर चढ़ा दीजिए। इसमें डाल दीजिए एक कप पानी। एक कप पानी पहले लिया था, एक कप अभी ले लेते हैं, मतलब टोटल हमें दो कप पानी चाहिए ढाई टेबल स्पून जिलेटिन के लिए। अब इसे कम से कम पाँच मिनट तक उबाल लें। पाँच मिनट उबलने के बाद गैस बंद कर दें। इसमें एक चम्मच आप नमक ऐड कर दें, नॉर्मल नमक जो हमारे घर में होता है। नमक डालने से ये थोड़ा लंबा भी चलता है और घर की नेगेटिविटी भी जाती है। और अब आप जो खाली जार आपने रखे हुए हैं साफ, उनमें धीरे-धीरे भर दीजिए। मैंने यहाँ पर दो जार लिए हैं जिनकी कैप है और दो ग्लास लिए हैं। मैं आगे आपको बताऊंगी कि हमें जार को कब यूज़ करना है, ग्लास को कब यूज़ करना है और कैसे यूज़ करना है।
और हाँ बच्चों, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे फटाफट से सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि ये तो टोटल फ्री है।
अब क्या कीजिए, आप चाहें तो किसी में नींबू का रस भी डाल सकते हैं, आपको नींबू का फ्लेवर पसंद है, नींबू के रिंड्स डाल सकते हैं, संतरे के रिंड्स डाल सकते हैं, कई नीचे पर्ल्स डाल सकते हैं, शंख डाल सकते हैं सजावट के लिए। ये चॉइस आपकी है। कई बार आप ट्रांसपेरेंट भी रख सकते हैं, जैसे आपको कलर पसंद नहीं तो ये सब आप डाल दीजिए। उसके बाद आप क्या कीजिए, इसमें मनपसंद कलर डालिए। मेरे पास सूखे कलर थे, उन सूखे कलर में मैंने कुछ बूंदें ऑयल की डाली हैं जो मुझे फ्लेवर पसंद है, जैसे लेवेंडर, रोज़ या जो भी मिंट, जो भी आपको पसंद है वो ऑयल अगर आपके पास है तो आप उस सूखे कलर में मिक्स कर दीजिए। अगर गीले कलर हैं आपके पास तो फिर आप ऑयल अलग से डाल दीजिए।
और इनमें मिक्स कर दीजिए। आप देख रहे हैं कितने बढ़िया ये अलग-अलग कलरफुल तैयार हो गए हैं। अब आप चाहें तो ऊपर से कुछ स्पार्कल डाल दें, जैसे हम केक्स वगैरह पर डालते हैं। चाहें तो ऊपर से कुछ वर्क लगा दें जो हम मिठाइयों में लगाते हैं, और इस तरीके से सुंदर से जार बनकर तैयार हो जाएंगे। लेकिन रुकिए, अभी आप इन्हें यूज़ नहीं कर सकते, पूरे 24 घंटे लगेंगे इन्हें सेट होने में। आप रूम टेम्परेचर पर रख दीजिए, 24 घंटे के बाद मैं आपको मिलती हूँ और मैं दिखाती हूँ इनकी क्या पोजीशन है।
कैसा लगा बच्चों ये कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।
24 घंटे बाद आप देख रहे हैं कितने बढ़िया ये तैयार हो गए हैं, ना हिल रहे हैं ना डुल रहे हैं, पूरी तरीके से सेट हो चुके हैं। ये बहुत ही बढ़िया सेट हो गए हैं, इनकी खुशबू भी बहुत ही बढ़िया है। अब बारी आती है इन्हें यूज़ कैसे किया जाए। जैसे चारों अगर आप यूज़ कर रहे हो तब तो इन पर सब पर आप जाली का कपड़ा बांध लीजिए और रबर बैंड लगाकर एक रिबन बांध दीजिए, जिससे बहुत सुंदर सजा हुआ मार्केट स्टाइल लगेगा। या आपके पास कोई भी जाली का ऐसा कपड़ा हो, टिश्यू का हो, नेट का हो, वो उसको आप बांध दीजिए। अगर आपके पास इस टाइप का कोई बैग हो तो उसमें भी आप हैंग कर सकते हैं, जिससे आपको खुशबू भी मिलती रहे और सुंदरता भी बढ़े। अगर आपको आज दो चाहिए, दो नहीं चाहिए, आपने बना के रखे हैं, तो दो में आप लिड लगाकर आप फ्रिज में रख सकते हैं। इसी टाइप से अगर आपके पास पुराना कोई air freshener gel का बॉक्स पड़ा है उसको भी आप रिफिल कर सकते हैं। है ना बहुत आसान सी चीज़, बस थोड़ी सी एक दिन की मेहनत है, उसके बाद आप आराम से इन्हें यूज़ कर सकते हैं। वैसे आपका पसंदीदा कलर या आपको कौन सी खुशबू पसंद है मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।
पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।